चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा if x bye में y is equal to में ए प्लस का टू अपॉन में ए माइनस का two, then the value of x square minus का वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर। इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। तो यहाँ पर देखिए जरा कि x की वैल्यू को मैं मान लेता हूँ a प्लस का टू और y की वैल्यू को मान लेता हूँ a माइनस का टू। अब बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन होती है सर कि इसकी वैल्यू आपने एज इट इज़ के लिए ली तो रेशियो में। देखो बच्चों अगर इसको सॉल्व करेंगे यानी कि इसको पूरे अगर मैं वाई स्क्वायर से डिवाइड करूँ और इसको भी मैं वाई स्क्वायर से डिवाइड करूँ तो देखो ये x बाय में y का होल स्क्वायर हो जाएगा आपका और ये माइनस का वन हो जाएगा अपॉन में सेम यह x अपॉन में y का स्क्वायर हो जाएगा और प्लस का वन हो जाएगा। तो तब भी तो यही मुझे वैल्यू रखनी पड़ेगी, तो इसी को मैं डायरेक्ट इसकी वैल्यू को यहाँ डायरेक्ट रख लेता हूँ। तो ये मेरे पास में क्या हो जाएगा आपका a प्लस का टू का स्क्वायर माइनस का a माइनस का टू का स्क्वायर अपॉन में यहाँ पे a प्लस का टू का स्क्वायर प्लस में आपका a माइनस का टू का स्क्वायर, ये इसकी वैल्यू हो जाएगी। अगर इसे शॉर्ट में सॉल्व करना है तो जरा ध्यान से देखिए, यहाँ जब इसका फॉर्मूला खोलूंगा तो a का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी होगा और यहाँ इसको खोलूंगा तो a का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर माइनस टू ए बी होगा और जब ये माइनस जाएगा अंदर तो a के स्क्वायर को माइनस करेगा और b के स्क्वायर को माइनस करेगा और जो टू ए बी होगा उसको पॉजिटिव कर देगा। तो इसका मतलब इसका सॉल्यूशन अगर डायरेक्ट लिखना चाहूँ तो मैं ये लिखता हूँ फोर मेरे पास में कितना आ जाएगा आपका a की वैल्यू a इंटू में आपका टू अपॉन में यहाँ पर देखिए a का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर है सेम और ये a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर है, यानी कि लास्ट में इसका माइनस का टू ए बी आएगा और उसमें प्लस का टू ए बी आएगा, यानी कि वो दोनों तो कट जाएंगे। तो टू ब्रैकेट के अंदर में से a का स्क्वायर और यहाँ पर लिख सकता हूँ आपका प्लस का आपका फोर, इस टू से टू कटेगा तो फोर ए अपॉन में ए का स्क्वायर और प्लस में फोर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में आपका, आपका बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। अब इसको एक बार सिंप्लीफाई सॉल्व करके भी देख लेते हैं, क्योंकि कंपटीशन में कुछ स्टेप तो आपको खुद कम करने पड़ेंगे और वो जब आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे तो आपके स्टेप्स और कम होने लगेंगे और अर्ली क्वेश्चन होने लगेंगे। तो चलिए इसका फॉर्मूला खोल के देख लेते हैं, हो सकता है किसी बच्चे को समझ में ना आए। तो ये मैंने खोला भाई ए का स्क्वायर होल स्क्वायर है तो ये बी का स्क्वायर यानी फोर प्लस में दो दूनी चार आपका ए हो जाएगा, माइनस निशान लगाया तो ये मेरे पास ए का स्क्वायर हो जाएगा प्लस में चार हो जाएगा माइनस में दो दूनी चार ए हो जाएगा आपका। नीचे सेम ए का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर यानी चार प्लस में फोर ए हो जाएगा, प्लस का निशान यहाँ है तो ये ए का स्क्वायर हो जाएगा प्लस का चार हो जाएगा और माइनस का कितना फोर ए हो जाएगा। सॉल्व करने में अब जरा देखिए यहाँ पर इससे तो मेरा ये कट रहा है तो इन दोनों को सॉल्व करूंगा तो नीचे ये मेरे पास में ये क्या आ जाएगा ए का स्क्वायर और ए का स्क्वायर यानी टू ए का स्क्वायर और ये चार चार आठ, तो इसे मैं लिखता हूँ ए का स्क्वायर प्लस का फोर मैं ब्रैकेट के अंदर रखता हूँ इसे मल्टीप्लाई किए थे तो दो, दो ए का स्क्वायर हो जाएगा और चार दूनी आठ हो जाएगा। अब ऊपर आते हैं, जब इसको सॉल्व करेंगे हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, ये मेरे पास में माइनस का हो जाएगा और ये मेरे पास पॉजिटिव हो जाएगा। तो इससे तो मेरा ये वैल्यू कट जाएगी, इससे मेरी ये वैल्यू कट जाएगी। तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो फोर क्या हो जाएगा, फोर प्लस का फोर यानी एट ए हो जाएगा। इससे इससे काटेंगे तो ये मेरे पास में फोर ए अपॉन में ए का स्क्वायर प्लस में फोर, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा, यानी कि ऑप्शन जो बी है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।